नमस्ते दोस्तों, ये वीडियो में हम लोग सीखेंगे कि आज के दिन यहाँ पे मैंने जो फ्री वाले Telegram Channel में सिग्नल दिया था उसके पीछे का डिटेल लॉजिक क्या है, कौन से बेसिस के ऊपर मैंने प्राइस एक्शन का एनालिसिस किया था और ऑप्शन चेन का एनालिसिस करके ये सेल का सिग्नल दिया था जिसमें हम लोगों ने प्रॉफिट बुक कर लिया। उसको आपको कैसे सीखना है, कैसे प्रिडिक्ट करना है, कैसे एनालाइज करना है। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो नौ बजकर उन्नीस मिनट पर मैंने निफ्टी में सेल का सिग्नल दिया था। अभी इसके पीछे का मैं पहले आपको प्राइस एक्शन के हिसाब से लॉजिक एक्सप्लेन करके समझाता हूँ, फिर उसके बाद ऑप्शन चेन के हिसाब से एक्सप्लेन करके बताऊंगा। तो अभी प्राइस एक्शन के हिसाब से समझ लेते हैं। जब भी हम लोग प्राइस एक्शन को फॉलो करते हैं, मैंने आपको पहले ही बता दिया है कि आपको ट्रेंड के हिसाब से डायरेक्शन डिसाइड करना पड़ेगा, ट्रेड डिसाइड करना पड़ेगा। तो सबसे पहले मैंने चेक कर लिया था कि ट्रेंड कौन सा है। तो मार्केट में जो था वो फ्राइडे के दिन जो डाउन ट्रेंड डेवलप हो चुका था, वो डाउन ट्रेंड का रिट्रेसमेंट फेज यहाँ पे चल रहा था और डाउन ट्रेंड के रिट्रेसमेंट फेज में मार्केट यहाँ पे एक रेंज बाउंड फेज में गया हुआ था। मैंने आपको पहले ही सिखाया हुआ है कि मार्केट जब भी नीचे जाता है तो नीचे जाने का उसका रिदम क्या होता है, मोमेंटम क्या होता है। तो मार्केट जो है वो सीरीज ऑफ लोअर लोज और लोअर हाइज लगाते जाता है। तो यहाँ से जब मार्केट नीचे आ रहा था उसके बाद मार्केट ने एक लोअर लो लगाया, फिर उसके बाद एक लोअर हाई लगाया और यहाँ पे मार्केट क्लोजिंग के टाइम, फ्राइडे के दिन क्लोजिंग के टाइम जो है वो मार्केट रेंज बाउंड फेज में चला गया था। तो यहाँ पे जब मार्केट रेंज बाउंड फेज में चला जाता है वो हमारे लिए बहुत बढ़िया रिस्क रिवॉर्ड रेशियो देने वाला अपॉर्चुनिटी ट्रेड बन जाता है। आपको क्या करना रहता है, वो रेंज बाउंड फेज को आइडेंटिफाई करना रहता है और जब भी आपको वो रेंज बाउंड फेज का ब्रेकआउट मिल जाएगा वो ब्रेकआउट के ऊपर आपको ट्रेड करना रहता है। इसका सिंपल टेक्निक मैं आपको बता देता हूँ। पहले आप रेंज बाउंड फेज को आइडेंटिफाई कीजिए, उसका ब्रेकआउट आइडेंटिफाई कीजिए और ब्रेकआउट का वैलिडिटी चेक करने के लिए उसका वॉल्यूम का कंफर्मेशन लीजिए। अगर ये जो ब्रेकआउट वाला कैंडल रहता है, ब्रेकआउट वाले कैंडल पे आपको वॉल्यूम का स्पाइक दिखाई देता है तो इसका मतलब मार्केट में वो ट्रेंड कंटिन्यू रहने वाला है। अभी ये ट्रेंड कंटिन्यूएशन का एक पैटर्न यहाँ पे हमें मिला था और बस उसी पैटर्न के ऊपर मैंने आपको ये सेल का सिग्नल दिया था। आप यहाँ पे देख सकते हो Telegram Channel में मैंने आपको सिग्नल दिया था नौ बजकर उन्नीस मिनट पर। अभी वो टाइम पे ऑप्शन चेन में किस तरीके का पोजीशन बना था ये भी आपको समझना पड़ेगा। जब आप ऑप्शन चेन के पोजीशन को समझोगे तभी जाके आपका कंफर्मेशन डबल हो जाएगा। ऑप्शन चेन का जब भी हम लोग एनालिसिस करते हैं तो ऑप्शन चेन के एनालिसिस में हम लोगों को ज़्यादा इंपॉर्टेंस जो देना है वो ओ आई के डेटा पर देना है। ओ आई का डेटा मतलब ओपन इंटरेस्ट का डेटा। ओपन इंटरेस्ट का डेटा हमें क्या बताता है? ओपन इंटरेस्ट का डेटा हमें बताता है कि कितने पोजीशंस मार्केट में ओपन खड़े हैं, मतलब वो अभी तक क्लोज नहीं किए हुए हैं। देखो, जब भी आप ट्रेड करते हो आपके सामने दो ऑप्शन रहते हैं, एक तो आप बाय कर सकते हो, एक तो आप सेल कर सकते हो।
अगर बाय के ज़्यादा पोजीशन खड़े हुए हैं तो इसका मतलब यह है कि ओवरऑल मार्केट अपसाइड जाने की पॉसिबिलिटी है। अगर सेल के ज़्यादा पोजीशन खड़े हैं तो इसका मतलब मार्केट ओवरऑल नीचे जाने की पॉसिबिलिटी है। तो बस इसी डेटा को सिंपली हमें एनालाइज करना रहता है ऑप्शन चेन में। तो हम लोग क्या करते हैं, ऑप्शन चेन में दो टाइप के ओपन इंटरेस्ट के डेटा आपको दिखाई देते हैं। पहला जो रहता है वो पहला रहता है वो ओपन इंटरेस्ट चेंज, मतलब जिस दिन मार्केट इंट्राडे में जितना भी चेंज होता है वो आपको ये लास्ट कॉलम में दिखाई देता है और ये क्यूमुलेटिव रहता है, मतलब जब से कॉन्ट्रैक्ट एक्टिव हुआ रहता है उस दिन से वो डेटा हमें यहाँ पे दिखाई देता है। यह हमें कॉल की साइड पर भी मिलता है और पुट की साइड पर भी मिलता है। तो इसमें क्या होता है, इसमें हमें डबल कंफर्मेशन मिल जाता है। हाँ, पहली बात यह है कि हम लोग प्राइस एक्शन का कंफर्मेशन ऑप्शन चेन में लेते हैं और ऑप्शन चेन में भी हम लोग डबल कंफर्मेशन लेते हैं। कॉल की साइड पर जिस तरीके का ओपन इंटरेस्ट बना हुआ है उसका इक्वली अपोजिट ओपन इंटरेस्ट अगर पुट की साइड पर बना रहेगा तो हमें वो बहुत ही सटीक, बहुत ही एक्यूरेट रिजल्ट देता है कि मार्केट में आने वाले समय में शॉर्ट टर्म में क्या होने की पॉसिबिलिटी है। तो सुबह जब मैंने आपको बताया नौ बजकर नौ मिनट उन्नीस मिनट पर सिग्नल दिया था, तो उसके पहले नौ बजकर सत्रह मिनट पर अगर आप देखोगे तो ऑप्शन चेन में आपको क्या दिखाई दे रहा था, ये पंद्रह हजार का जो लेवल था, पंद्रह हजार के लेवल के ऊपर यहाँ पे बाईस लाख का ओपन इंटरेस्ट टोटल बना हुआ था और यहाँ पे कॉल की साइड के ऊपर सत्रह लाख का ओपन इंटरेस्ट बना हुआ था। तो इसका मतलब क्या था कि पुट की साइड के ऊपर ओपन इंटरेस्ट ज्यादा बना हुआ है, मतलब लोगों का ये लेवल के ऊपर एक भरोसा बना हुआ था कि ये लेवल मार्केट ब्रेक नहीं करेगा। अगर ये लेवल ब्रेक कर जाता है तो बहुत से पुट राइटर जो होते हैं वो ट्रैप होने की पॉसिबिलिटी यहाँ पे बन चुकी थी। ये मैंने आपको क्लियर कट लिख के बताया था। ये जो अपना फ्री वाला Telegram Channel है, ये फ्री वाले Telegram Channel में मैं मार्केट चालू होने से पहले आपको अपडेट दे देता हूँ कि क्या होने की पॉसिबिलिटी है। तो यहाँ पे अगर आप देख सकते हो तो पंद्रह मार्च के दिन, आज के दिन मैंने नौ बजकर दस मिनट पर, मतलब मार्केट चालू होने से पहले आपको बताया था कि ये पंद्रह हजार का जो लेवल है, पंद्रह हजार के लेवल को with the increase in volume market break करेगा तो लॉन्ग अनवाइंडिंग का डाउनफॉल आ सकता है। तो ये मैंने कौन से बेसिस के ऊपर बताया था, बस मैंने यहाँ पे ओपन इंटरेस्ट देखा था और ओपन इंटरेस्ट देख के ही मैंने आपको बताया हुआ था कि क्या होने की पॉसिबिलिटी है। तो आपको इसी तरीके से जज करना है कि कहाँ पे कितना ओपन इंटरेस्ट बना हुआ है। सिंपल ट्रिक आप याद में रखो कि कॉल की साइड के ऊपर हम लोग क्या करते हैं, हम लोग रेजिस्टेंस आइडेंटिफाई करते हैं, पुट की साइड के ऊपर हम लोग सपोर्ट आइडेंटिफाई करते हैं। जब भी एक पर्टिकुलर स्ट्राइक प्राइस पर आपको दिखाई देगा कि ज़्यादा ओपन इंटरेस्ट बना हुआ है, वो एक आपके लिए इम्पोर्टेंट लेवल बन जाता है। तो ये इम्पोर्टेंट लेवल कौन सा हो सकता है, एक तो इम्पोर्टेंट लेवल रेजिस्टेंस का हो सकता है या सपोर्ट का हो सकता है।
अगर ये रेजिस्टेंस का लेवल अपसाइड की तरफ ब्रेक करता है तो मार्केट में अपसाइड का मोमेंटम आने की पॉसिबिलिटी है, अगर डाउन साइड की तरफ ब्रेक करता है तो डाउनफॉल आने की पॉसिबिलिटी है। तो बस इसी लॉजिक को हमें यूज करना है और इसी लॉजिक को हमें इम्प्लीमेंट करना है। अभी लॉन्ग अनवाइंडिंग क्या होता है इसको हमें पहले समझना पड़ेगा। जब भी मार्केट ऊपर जाता है, एक पर्टिकुलर लेवल पर मार्केट रुक जाता है। मान लो कि ये पंद्रह हज़ार का लेवल है अपने ओपन इंटरेस्ट के हिसाब से, तो ये पंद्रह हज़ार के लेवल के ऊपर क्या हो गया था, बहुत सारे लोगों ने लॉन्ग का पोजीशन क्रिएट किया हुआ था। यहाँ पे आपको वो फिगर भी दिखाई दे रहा है। अगर मान लो कि मार्केट यहाँ से दोबारा पंद्रह हज़ार के नीचे जब आना स्टार्ट हो जाएगा तो जो लोगों ने यहाँ पे पंद्रह हज़ार की लेवल के ऊपर लॉन्ग का पोजीशन बनाया हुआ है उनका लॉस दिखना चालू हो जाएगा। जैसे ही उनका लॉस दिखना चालू हो जाएगा उनके सामने दो ऑप्शन बन जाते हैं। पहला ऑप्शन ये होता है कि लॉस को बुक कर लो या फिर पोजीशन को हेज कर लो। तो ये दोनों दोनों ऑप्शन को अगर उनको एग्जीक्यूट करना है तो उनको क्या करना पड़ेगा, उनको मार्केट में सेल का फ्रेश पोजीशन इनिशिएट करना पड़ेगा। तो पहला पहला अगर सिंपली वो लॉस बुक कर लेते हैं तो सेल का सिंगल पोजीशन इनिशिएट हो जाएगा, मार्केट यहाँ से नीचे गिरना चालू हो जाएगा। अगर वो हेज का पोजीशन क्रिएट करते हैं तो डबल स्पीड से मार्केट नीचे गिरना चालू हो जाता है। बस आपको इसी ट्रिक को, इसी टेक्निक को समझना है और इसको मार्केट में इम्प्लीमेंट करना है। तो इसके लिए मैं क्या करता हूँ, मेरा जो चारों कंपार्टमेंट का एनालिसिस है वो चारों कंपार्टमेंट के एनालिसिस को ही मैं यूज करता हूँ और ये चारों कंपार्टमेंट का मेरा थ्योरी जो है वो मेरे फ्री वाले कोर्स में सिखा देता हूँ। फ्री वाले कोर्स को कैसे ज्वाइन करना है इसके सब डिटेल मैंने मेरे Telegram Channel में दिए हुए हैं और Telegram Channel का लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, आप वहां पे जाके देख सकते हो। अभी देख लेते हैं कि कल के दिन मार्केट में क्या होने की पॉसिबिलिटी है और हमें कौन सा रणनीति बना के काम करना चाहिए। तो निफ्टी और बैंक निफ्टी में जब भी हम लोग ट्रेड करते हैं तो हम लोगों को एनालिसिस करते समय सबसे पहले आप पंद्रह मिनट का चार्ट देखिए। पंद्रह मिनट के चार्ट में किस तरीके का पोजीशन बना हुआ है एक बार उसको समझ लीजिए और फिर प्राइस एक्शन के हिसाब से आप एनालिसिस कीजिए। तो ये जो पंद्रह मिनट का चार्ट मैंने आपके सामने लगाया हुआ है तो यहाँ पे आपको दिखाई देगा कि मार्केट जो है वो अभी भी डाउन ट्रेंड के ही फेज में बना हुआ है। यहाँ पे जो अप ट्रेंड यहाँ पे डेवलप हुआ आपको दिखाई दे रहा है, ये क्लियर कट अप ट्रेंड अभी मुझे लग नहीं रहा है, ये एक रिट्रेसमेंट का फेज है। अप ट्रेंड हम लोग किसको बोलेंगे, जब भी मार्केट इस तरीके का सीरीज ऑफ हायर हाइज बनाते जाएगा और सीरीज ऑफ हायर लोज बनाते जाएगा तब हम लोग उसको कंफर्म अप ट्रेंड बोलेंगे। यहाँ पे अभी मार्केट जो ऊपर गया है इसके बाद मार्केट में किस तरीके का प्राइस एक्शन यहाँ पे होता है that is हमारे लिए मोर इम्पोर्टेंट है।
अगर मार्केट यहाँ पे कंसोलिडेट होता है कल के दिन और कंसोलिडेट होकर रेंज बाउंड फेज को अगर अपसाइड की तरफ मार्केट ब्रेक करेगा तो ही मार्केट अप जाने की पॉसिबिलिटी है, अदरवाइज मार्केट में अप जाने की पॉसिबिलिटी नहीं है। तो कल के लिए आपको कौन से लेवल के ऊपर ध्यान देना पड़ेगा, तो कल के लिए ये लेवल मैंने किस तरीके से निकाल लिए है उसको पहले लॉजिक आप समझ लीजिए। जब आप उसके लॉजिक को समझोगे तभी जाके आप वो लेवल को ड्रॉ करना सीख जाओगे। तो यहाँ पे मैंने आपके सामने दो लेवल निफ्टी के लिए ड्रॉ करके दिए हुए हैं। ये जो भी एनालिसिस मैं करता हूँ निफ्टी के स्पॉट के चार्ट में करता हूँ। यहाँ पे ये ऊपर का जो लेवल है वो पंद्रह हजार पंद्रह हजार इकसठ का लेवल यहाँ पे बन रहा है और नीचे की साइड की तरफ जो लेवल बन रहा है वो चौदह हजार सात सौ पैंतालीस का लेवल यहाँ पे बन रहा है। अभी ये जो है ये आज के दिन का लो बना हुआ है जो प्रोमिनेंट सपोर्ट की तरह काम करेगा, क्योंकि जो भी पोजिशनल ट्रेडर रहेंगे जिनका अभी भी मार्केट में लॉन्ग पोजीशन बना रहेगा वो अपना स्टॉप लॉस कहाँ पे लगाएंगे, वो प्रेफर करेंगे लो के नीचे का स्टॉप लॉस लगाने को। अभी कल के लिए अगर मार्केट को अपसाइड में जाना है तो मार्केट को ये लेवल को अपसाइड की तरफ ब्रेक करना पड़ेगा, तभी जाके मार्केट अप जा सकता है। अगर मार्केट को डाउन जाना है तो इसको लेवल को ब्रेक करना पड़ेगा, तभी मार्केट डाउन जा सकता है। तो इन बिटवीन यहाँ पे जो प्राइस एक्शन होती है उसको आप ट्रेड मत कीजिए, उसको आप पेशेंसली वेट कीजिए। पेशेंसली वेट करने के बाद अगर यहाँ पे ये वाला प्राइस एक्शन का स्ट्रक्चर डेवलप होता है तो ये फ्लैग विद the पोल वाला स्ट्रक्चर डेवलप होगा, तो ये उसके बाद ट्रेड कीजिए और ये अपना पहला टारगेट रखिए। फिर उसके बाद देख लेते हैं कि बैंक निफ्टी में हमें किस तरीके का पोजीशन बनता हुआ दिखाई दे रहा है। जनरली जो अभी यू एस मार्केट में बॉन्ड यील्ड का जो बढ़ रहा है वो बॉन्ड यील्ड के इशू की वजह से अगर मार्केट में गिरावट होगी या तेजी आएगी तो उसमें बैंकिंग सेक्टर में हमें सबसे ज़्यादा तेज गिरावट या तेज मंदी दिखाई देगी। तो इसके लिए बैंकिंग को बैंकिंग स्टॉक को अगर हम लोग ट्रैक करते हैं तो बैंक निफ्टी को हमें पर्टिकुलर लेवल के करीब आने के बाद ही ट्रेड करना पड़ेगा। यहाँ पे बैंक निफ्टी में एक बहुत बढ़िया जो मुझे स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है, तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि मार्केट ने ये लो नंबर वन बनाया और ये लो नंबर टू बनाया, मतलब यहाँ पे मार्केट ने इक्वल लोज बना लिए थे। इसको हम लोग डबल टॉप बोलते हैं। डबल टॉप को किस तरीके से ट्रेड करना रहता है इसको अभी आप समझ लीजिए। ये अपना टॉप सॉरी ये डबल बॉटम हो गया, ये बॉटम नंबर वन हो गया, ये बॉटम नंबर टू हो गया। तो जब भी ये डबल बॉटम बनता है तो इसके बीच का जो पीक पॉइंट रहता है ये पीक पॉइंट के ऊपर मार्केट अपसाइड में आ जाता है और इसका टारगेट कितना रहता है तो ये जो बॉटम बनाने का जो अपना लेंथ रहता है उतना ही मार्केट ऊपर जाने की पॉसिबिलिटी रहती है। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो मार्केट ने अपना टारगेट अचीव कर लिया है। अभी मार्केट ने कंटिन्यूअस अपसाइड का मोमेंटम दिखाया हुआ है।
प्राइस एक्शन के हिसाब से एक बात को आप समझ लीजिए, जब भी market continuous one sided momentum दिखाता है उसके बाद मार्केट में या तो रिट्रेसमेंट आता है पहला पॉसिबिलिटी, और दूसरा पॉसिबिलिटी मार्केट जो है वो मार्केट रेंज बाउंड फेज में चला जाता है। तो यहाँ पे अभी रिट्रेसमेंट आने की आशंका कम है। इसके पीछे का रीजन है कि कल जब मार्केट गैप अप के साथ ओपन हो जाएगा, अगर मार्केट गैप अप या गैप डाउन के साथ ओपन हो जाएगा तो रेंज बाउंड मार्केट डेवलप होने की ज़्यादा पॉसिबिलिटी रहेगी। तो हम लोग क्या करेंगे, कल मार्केट ओपन होने के बाद देखेंगे कि किस तरीके का पोजीशन मार्केट में बन रहा है। सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले हम लोग ऑप्शन चेन का एनालिसिस करेंगे। ऑप्शन चेन में मुझे क्या लगता है ये आपने मैं फ्री वाले Telegram Channel में जैसा आज के दिन मार्केट आवर्स के पहले अपडेट करके दिया था, सेम उसी तरीके से मैं आपको ये फ्री वाले Telegram Channel में अपडेट करके दूंगा। यह फ्री वाले Telegram Channel का लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने दिया हुआ है। यहाँ पे तिरासी हज़ार से ज़्यादा लोग जुड़े हुए हैं, यही अपना ऑफिशियल चैनल है। तो यहाँ पे मैं अपडेट करके दूंगा कि किस तरीके का पोजीशन अभी बन रहा है मार्केट में, और फिर उसके बाद हम लोग डिसाइड करेंगे कि कल के दिन हमें क्या करना है। इसी तरीके से मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट रहेगी कि YouTube के ऊपर अपना ये जो एजुकेशनल चैनल है, ये एजुकेशनल चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिए। यहाँ पे बहुत सारे एजुकेशनल वीडियोस आपको मिल जाएंगे और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकॉन का बटन दबा दीजिए, तो जैसे ही मैं कोई नया वीडियो लॉन्च करूंगा इमीडिएट आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा। आशा है कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा रहेगा और इससे आपको ज्ञान मिला रहेगा। तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you very much.